गुद्ध मॉनिंग नमस्कार माइनम इज राज आलंपूर आज यूनो आए मोटिवेस्टन स्पिकर एंड हुमन काउंसलर हम बात कर रहे हैं सो बात एक काम की सीरीज की वीडियो नंबर पांच में हम पहुंच गए हैं यदि आप इस सीरीज की दूसरी वीडियो को भी देखना चाते हैं आप अमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके दूसरी वीडियो का आनद ले सकते हैं वहां से आप सर्च कर सकते हैं से वाते काम की तो आईए हम वीडियो को शुरू करते हैं As you all know कि हर एक बच्चा जब मेनत करता है जब वो struggle करता है तो कई बार उसे ऐसा मैसूस होता है कि हमें वो काम करने चीज़ों हमारी hobbies हैं बहुत सारे बच्चे painting के रूप में, drawing के रूप में या लिखना या फिर कुछ दूसरी चीज़ों को अपना के अपनी थकान को और अपने struggle को और अपने मन को वो संतुस्ट करते हैं 2016 में कुछ पंक्तिया मैंने लिखी, WhatsApp status पे जब मैंने लगाया तो काफी सारे रिक्वेस्ट है कि सरी से YouTube पे यदि आप बोले तो काफी अच्छा लगेगा तो आप सभी के बीच में हाजिर हैं वही पंक्तिया जिसका टोपिक था बताओ तो बताओ तो सिस्टम से सवाल पूछा जा रहा है कि आप मुझे बताओ ऐसा तो आईए हम बिना कोई देरी के शुरू करते हैं अब काबियत पैसे से चमकदार कहां बताओ तो अब काबियत पैसे से चमकदार कहां बताओ तो चोर उचकों से इंसानियत असरदार कहां बताओ तो इंसानियत होती तो मस्जिद में हिंदू मिलते गुर्दवारे में मुस्लिम और चर्थ में सरदार कहां बताओ तो सियासत के खेल के नियम तो बने ही नहीं सियासत मतलब राजनिती सियासत के खेल के नियम तो बने ही नहीं दो-दो हाथ वालों को भी रोजगार कहां बताओ तो और गणित की सचाई से तो मैं भी वाकिफ हूँ मगर जीवन गणित में दो और दो चयार कहां बताओ तो लोगतंतर की बात की है तो ये भी सुन लो जी हाँ लोगतंतर की बात की है तो ये भी सुन लो अमीर और मुफलिस के लिए समान अधिकार कहां बताओ तो सदा बाहर सक्सियत भी सदा बाहर इस तानासा समाज में आज कल चन्द सिक्के भी मिलते हैं उधार कहां बताओ तो हैवान और इनसान एक ही जैसे सच्चाई कहना गुना नहीं है आज दोस्त भी दोस्ती में वफादार कहां बताओ तो गुनाहों को साधिशों को कभी छुटी भी दे दिया करो मगर आज अकबार वालों का भी एतवार कहां बताओ तो और लास्ट में यही कहना चाओंगा कि मेरे देश में प्याव का गिलास भी बांध कर रखना पड़ता है बरिष्टाचारी इंसान ही कहता है देश में बरिष्टाचार कहां बताओ तो और सच से जुड़ा हूं तो पहुँचा देना हर गली में इस राज को फिर महोबत बरी दुनिया में नफरतों के बीमार कहां बताओ तो होप आप सभी को यही कुछ बातें अच्छी लगी होंगी आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और कल मिलते हैं अगली वीडियो में